ओम शांति। आज 23 सितंबर 2023 है। हम सब दो तीन दिन से अलग-अलग योगियों के बारे में सुन रहे हैं। आज का Slogan वर्णन कर रहा है सच्चा योगी के बारे में। कौन है सच्चा योगी, क्या उनकी विशेषताएं हैं, सुनते हैं आज के Slogan के द्वारा। निंदा स्तुति मान अपमान हानि लाभ में समान रहने वाले ही योगी तो आत्मा है। योगी उसको कहा जाता है जिसका बुद्धि योग सिर्फ एक के ही साथ हो, जिसकी मन की जो लगन है वो एक बाबा के साथ लगी रहे, उसी को ही योगी कहा जाता है। क्योंकि बुद्धि का जोड़ एक परमात्मा जो सर्वोच्च है उसके साथ है। जो सच्चा योगी है, योगी तो आत्मा है, उनके लिए संसार ही एक बाबा है। संसार में सब कुछ आ जाता है, स्नेह, प्यार, संबंध, वस्तु, धन, दौलत, संपत्ति, सब कुछ। तो सब कुछ एक बाबा में ही अनुभव हुआ हो, उनके लिए सारी प्राप्तियाँ, सारे सुखों का रस एक बाबा से ही प्राप्त होता हो। उनको इस स्थूल दुनिया की जो प्राप्तियाँ हैं, जो चीज़ें हैं, चाहे सुख है, चाहे दुख है, चाहे कोई अप्राप्ति है, चाहे बहुत प्रकार की प्राप्ति है, वो सब तुच्छ लगने लगते हैं। क्योंकि सर्वोच्च प्राप्त बाप से, सर्वशक्तिवान बाप से सब कुछ श्रेष्ठ श्रेष्ठ, अति श्रेष्ठ, पदम गुना श्रेष्ठ उन्हें मिल रहा है। इसीलिए उनके लिए ये जो दुनिया की जो भी चीज़ें हैं, अच्छाई हो या बुराई हो, वो सब धूल छाई के समान है। यदि निंदा भी कर रहे हैं तो उनके लिए ऐसा लगेगा कि ये निंदा करना मेरे लिए निंदा नहीं है, परंतु मेरे संपूर्णता की स्थिति को प्राप्त करने के लिए एक परीक्षा है, उसका एक माध्यम है, ये समझ लेते हैं। चाहे स्तुति हो तो स्तुति को सुन करके सुख नहीं होते, खुश नहीं होते। अगर स्तुति के आधार से स्थिति बनती है तो उसे योगी तो आत्मा नहीं कहेंगे, क्योंकि योगी तो आत्मा कभी भी किसी चीज़ का आधार नहीं लेते हैं। तो चाहे स्तुति हो, चाहे निंदा हो, चाहे मान हो, चाहे अपमान, चाहे हार, चाहे जीत, उनके लिए सब समान है, सब बराबर है, क्योंकि योगी तो आत्मा अंदर से संपन्न है, भरपूर है।
सर्व खजानों से, सर्व शक्तियों से, सर्व गुणों से। इसलिए उनको न सुख चाहिए न दुख चाहिए। वे तो सदा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति में, परमानंद के अनुभूति में अंदर ही अंदर लगन में मगन होते हुए रहते हैं। यही है योगी तो आत्मा की निशानी। ओम शांति।